एक बिल्डिंग का उनर जो अपने बिल्डिंग में रहने वाले सब लोगों की लाइफ कंट्रोल करने की कोशिश करता है यह सारी सिच्वेशन एक बहुत दी बड़ा डाक टन लेती है है रो फ्रेंज, आज के हमारी मुवी The Tenants Downstairs ही इसी थीम पर बेस्ट है यह मुवी बहुत अलग-अलग टन्स लेती है, इसकी एंडिंग भी शॉकिंग है तो इस वीडियो का अंतक जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किस दरीगे, एक्स्पनेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है, और हमारा मेन क्यारेटर एक बिल्डिंग का लैंडलॉर्ड यह पुलीस की हाँ इंट्रोगेशन के लिए है जो भी हुआ, इसके बारे में उसे वो पूछ रहे थे पर उन्हें कुछ भी नहीं बताता अब पुलीस के पास सब सिच्वेशन जानने के लिए बहुत ही कम टाइम है लैंडलॉर्ड उन्हें स्टोरी सुनाना स्टार्ट करता है वो कहता है, मेरा एक रिलेट्व हस्पिटर में बहुत ही बीमार था वो एक बड़ी सी बिल्डिंग ओन करता था और उसके चावी उसने लैंडलॉर्ड को देती इसके बाद उसकी डेथ होके हमारा लैंडलॉर्ड बिल्डिंग देखने के लिए कया वहाँ पर उसने नोटिस किया प्रिवियस लैंडलॉर्ड इसने सारे building में cameras install किये थे उसके tenant क्या करते थे यह हमेशे उसे पता होता था इसके बाद एक एक करकर इस building में रहने के लिए tenant आना start करते है इसमें से एक character का नाम था Wang जो अपनी daughter के साथ वहाँ रहने के लिए आया हुआ था landlord कहता है कि अपने बेटी को जिस तरह से देखता था यह बहुत ही अजीब था इसके बाद landlord ने ली और लिंकू इंग एक अपल को भी रहने के लिए अलाउड किया था इसी building में और एक youngster रहता था जिसका नाम था Boyan वो एक gamer है और believe करता है कि उसके पास super powers है अपने mind से वो चीज़ों को bend कर सकता है यह और एक character रहती है जिसका नाम है chain chain के घर पर हमेशा उसके co-workers आते रहते है landlord को लगता है कि chain कुछ भी गलत नहीं कर रही इस world में आगे बढ़ने के लिए सिर्फ आपने body को use कर रही है chain इतनी beautiful थी तो इस building के सब लोग उसके लिए पागल थे रात में जब वो किसी के साथ intimate होती थी तो उसके आवाजे सुना करते थे उसे देख सके इसलिए दुर्विन लगाते थे में इस chain के उपर ही एक gym trainer रहते है landlord कहता है हमारे यहाँ और एक लड़की रहती थी इसका नाम था इंग्रू इंग्रू के बारे में उसे कुछ भी पता नहीं था वो क्या काम करती थी कब आती थी कब जाती थी कैमेरे में कुछ भी दिखाएं नहीं देता था वो इसके लिए बहुत बड़ी मिस्टरी थी landlord ने यूरी ग्रू में बहुत सारी जो सुटकेस थी इसे जाकर चेक करने का ट्राय किया तब इंग्रू अपनी बॉइफरेंड के साथ वहाँ पोच गई जल्दी से landlord बेड के नीचे ही छुप गया इंग्रू अपने बॉइफरेंड के साथ इंटिमेट हो जाती है बाद में उसे landlord को नोटिस किया पर वो कुछ भी भूली नहीं landlord ने इंग्रू का बॉइफरेंड ये बाट टब में देखा वो इंजोर होकर unconscious पड़ा हुआ था अब इंग्रू उसे मार सकती थी landlord जल्दी से भागा और पुलिस को report करने वाला था पर अपना mind उसने change कर दिया इंग्रू जब वापस आई तो अपने बॉइफरेंड के मौथ पर वो गम लगाती है needle से उसे saw कर दिया boyfriend को जिन्दा रखने के लिए उसने उसे salines लगा कर रखी है नेक्सेन में इंग्रू landlord के पास आई उसे lighter पूछती है landlord इंड्रिक था उस matches से वो करेगी क्या इंग्रू ने candle जला है उसके wax से अपने boyfriend को burns दिये वो उसे slowly slowly cut भी कर रही थी एक दिन landlord इंग्रू से मिलने के लिए उसे पूछता है तुम काम क्या करती हो इंग्रू ने का कि मैं हमेशा वक्त पर rain देती हूँ तो कोई भी problem नहीं है वो landlord से पूछती है कि आप क्या काम करते हो landlord कहता है rain लेने के आलावा मुझे और भी कोई काम नहीं आता इंग्रू ने का एक रूटिन बहुत ही बोर हो जाता है लोग को हमेशा उनकी life में changes चाहिए होते है आपको भी उसी तरीके से जीना चाहिए ये चीज landlord को interesting लगी वो वैसे भी अपने सब tenants को देखता रहता है उनके private life के बारे में उसे सब कुछ पता है और वो decide करता है कि सारे tenants की life को control करेगा रात में सब कोई इंग्रू ने dinner के लिए बुला हुआ था इंग्रू ने लाया हुआ meat ये सब को बहुत अच्छा लगता है सब के चेहरे पर confusion और इंग्रू के character से हम conclusion निकाल सकते है कि meat उसके boyfriend का है dinner करते होए ली ने gamer बोयान को अपने हाथ से meat खिलाया ली के boyfriend लिंग्रू को ये पसंद नहीं आता इसे बात को लेकर लिंग्रू ली से बात करता है इसे दोनों फिर intimate होने वाले थे पर लिंग्रू ने ली से कहा तुम्हें अपने घर जाना चाहिए तुम्हारी wife तुम्हारा wait करी होगी इसका मतलब है एक एक couple है पर इसमें इसे ली की शादी हो चुकी है Nixon में landlord एक medical में गया उसने एक drug लिया जिसका नाम है Aphrodasiak ये drug अगर कोई लेता है तो उन्हें लगता है कि उन्हें intimate होना चाहिए ये drug landlord ने mosquito की coils में लगा दिया यानि कि सब इसे inhale करे landlord ने सिर्फ gamer को ये drug नहीं दिया इसके अलावा उसे नीम की गोली उसने दे दी थी रात में उसके कपड़े निकाल कर उसे अलग जगा पर हो छोड़ कर आया gamer जब अगली सुबा उठा तो उसे लगा कि उसने टेलिपोर्ट किया है जैसा उसे हमेशा से रखता है कि उसके पास सूपर पावर है इसी चीज़ को लेकर अब landlord उसे manipulate कर रहा है air में drugs inhale कर कर सब लोग का behavior change हो जाता है बहुत सारे लोगों ने अपने आपको फ्लीज किया अगली दिन landlord फिर से gamer को drug करकर उसे अलग जगा पर छोड़ देता है landlord ने सब लोगों को control करना start किया इसके parallel में हम इंगरू को और एक लड़की को घर लाता हुआ देख सकते है अब वो उसका भी murder कर डालती है मिस चेन की उपर रहने वाले gym teacher को उसवर बहुत crush था अब gym teacher को लग रहा था उसे चेन को और भी ज़्यादा जान लेना चाहिए वो इसके लिए उसके रूम में घुस गया तब मिस चेन अपने cover कर को उसके घर लेकर आई gym teacher डर कर closet में छुप जाता है यह दोनों intimate होने लग गए तब मिस चेन के cover कर को call आ जाता है वो उसके साथ intimate हो नहीं पाया इसके बाद मिस चेन यह shower में चली गई ड्रक्स की वज़े से gym teacher अपने आपको control नहीं कर पाया वो मिस चेन के बाद shower में आ जाता है मिस चेन उसे देख का surprise तो थी पर वो ड्रक्स पर है तो उसके साथ intimate हो जाती है जैसे कहां पता है कि ली और लिंगू इन गई गपर्स में problem चल रहे थे ये सब तब से start हुआ जब ली ने अपने हाथों से गेमर को meat खिलाया था landlord ने इसी बात का फायदा उठाया उसने गेमर को बेहोश करकर ली और लिंगू के room में छोड़ दिया थोड़ी देर में जब ली घर पर आया तो उसे लगा कि लिंगू गेमर के साथ intimate हुआ इस बात पर इन दोनों में fight हो गई गेमर को थोड़े टाइम में होश आया उसने उनसे कहा कि मैंने टेलिपोर्ट किया इसी वज़े से मैं आ हूँ पर उस पर कोई भी believe नहीं करता ली और लिंगू में फिर से जगडा स्टार्ट हो गया ली सब चीजों में first चुका था उसकी daughter थी wife थी और एक जगा पर लिंगू था वो एक चाकू लेता है और कहता है कि हम दोनों मर जाते है इससे सब कुछ problem solve हो जाएगी लिंगू इसके लिए नहीं मानता इसके बाद इस दोनों जब intimate हो रहे थे तब ली ने अपने heart में चाकू डाल दिया उसकी instantly date हो गई लिंगू को क्या किया जाए ये समझ में नहीं आया इसी के parallel में हम देखते है इंगू एक छोटी लड़की को किड्नाप करकर लेकर आई है ये इसी building में रहने वाले याइंग की बेटी है लिंगू जब सब कुछ figure out कर रहा था ली के body के साथ किया क्या जाए तब लैंडलूर्ड उसके room में गया और ली की body को gamer के room में छोड़ कर आया जिम टीचर और मीस चैन ये दोनों intimate हुए थे इसके बाद जिम टीचर उसके प्यार में था मीस चैन ने अपनी जो lifestyle जिस तरह से चल रही थी उसी तरीके से continue की उसके co-worker उसके बास आते रहे उसके साथ intimate होती रही इन सब बातों से जिम टीचर परिशान हो गया था वो मीस चैन के पास जाकर उसे समझाता है कि अब तुम्हें इस सब करने की जरूरत नहीं मीस चैन कहती है या तुम्हें पता है कि मेरे clients मुझे कितना पे करते है एक जिम टीचर की salary पर में खुश नहीं रह सकती जिम टीचर बहुत ही गुस्सा हो जाता है उसे में इस चैन को hurt कर दिया वो अपनी wife को भी मारा करता था इसी वज़े से उसका divorce हुआ था जिम टीचर जब फेसे अपने flat में पहुचा तो landlord ने वैंग की बेटी को उसके closet में रख दिया था यह उसने notice किया और इस लटकी को अपने closet में देखकर वो बहुत ही डर जाता है वैंग अपनी बेटी को ढूंते हुए चैन के पास गया हुआ था चैन उसे बता देती है यह शायद तुम्हारी बेटी जीम टीचर के पास होगी उसके पास हर flat की चावी है वैंग जीम टीचर के हाँ पहुचा और सब कुछ जोड़ने लग गया फाइनली अपनी बेटी को ढूंडी लेता है वैंग बहुत ज़ादा गुसा हो गया जीम टीचर और उसमें लड़ाई हो गई इस फाइट में वैंग की ही डेत हो जाती है इसके पैरलल में हम देखते है गेमर को जब होश आया तब उसने नोटिस किया उसके रूम में लीकी बॉड़ी पड़ी हुई है वो बहुत डर गया पर फिर भी उसने लिंगू को बुला लिया वो कहता है इसके बॉड़ी यहां कैसे पहुचिए मुझे कुछ भी नहीं पता अब ये दोनों इस डेट बॉड़ी को रिपोर्ट करने वाले थे तब लैंडलोड ये देखकर वहां आ जाता है वो कहता है अगर किसी को भी इस बारे में पता चला तो मुझे कोई भी फ्यूचर टेनेंट्स मिलेंगे नहीं लिंगू और गेमर भी इस मैटर को दबाने के लिए मान जाते है लैंडलोड ने का इस बॉड़ी को अब तुम दोनों मिलकर काट डालो इसका हम कुछ ना कुछ तो कर डालेंगे अब हम देख सकते है इस स्टोरी में दो मर्डर हो चुके है एक वैंग का और दुसरा ली का जिम टीचर के पास भी कोई भी आप्शन नहीं था वो भी वैंग को अपनी बैंग में भर कर वहाँ से लेकर जा रहा था लिंगो और गेमर ली की डेट बॉड़ी के साथ और जिम टीचर वैंग की डेट बॉड़ी के साथ हॉलवे मिलते है ये तीनों एक दूसरे पर शक कर रहे थे जिम टीचर को लगता है गेमर नहीं वैंग की डॉटर को उसकी क्लॉजिट में डाल दिया क्योंकि गेमरी हमेशा अलग-अलग जगा पर उठता रहता है इनकी fight होके और सब को dead bodies के बारे में पता चल गया इसी वज़े से police को बुलाया गया था और landlord custody में है इस building से ये सब लोग गायब थे तो इसे की investigation करने के लिए landlord को बुलाया गया था पुलिस को landlord की story पर believe नहीं होता तो उसका background वो check करते है वहाँ से उन्हें पता चला इस landlord एक police officer हुआ करता था एक बड़े serial killer को पकड़ने की team पर वो था ये serial killer हमेशा high school की लड़कियों को मारा करता था landlord ने उसे पकड़ा पर उस serial killer ने pretend किया कि वो पागल है इसी वज़े से उसे पागल खाने में डाल दिया गया था landlord और उसकी team इस serial killer को सजा दिलवाना चाहते थे उन्होंने decide कि landlord as a undercover agent उस mental hospital में जाएगा landlord के जिस friend को पता था कि वो as a undercover agent उस mental hospital में जा रहा है अचानक से उसका ही accident हो गया और वो कोमा में चला जाता है अब किसी को भी पता नहीं था यह landlord पागल नहीं है पर फिर भी उसे mental hospital में रहना पड़ा इस time में serial killer और landlord एक दूसरे के आसपास ही रह दे थे एक दिन कुछ अजीव सही हालात में serial killer ने खुद कुशी कर ली actual में landlord नहीं उसका murder किया था पर सब को उसने convince कर दिया उसने खुद कुशी की है इसके बाद हमें इस movie का सब कुश suspense पता चलता है mental hospital में landlord को कुछ लोग physically abuse करते थे हमें movie में landlord ने कहा था इंग्रू क्या करती है कैसे करती है यह किसी को भी पता नहीं होता यह इंग्रू नाम का character exist नहीं करता इंग्रू ने जिसका भी murder किया यह actual में landlord ने किया था अब वो किसी को क्यों मारेगा अब landlord ने जिसका भी murder किया यह वही लोग थे जोनों ने उसे mental hospital में physically abuse किया था एक एक करकर उसने सब से बदला लिया है फिर से present में police सब tenants की lease निकालते है उनमें क्या relationship थे इनके बारे में detail निकालने के बाद उने पता चला landlord ने जो भी उने story बताई इस सब को जूट थे उसके building के लोग तो गायब हुए है पर इस सब के बीचे सिर्फ landlord है उसने इस सब का murder किया था जैसे के हमें movie में दिखाया जाता है कि ली cheat कर रहा था इसे के साथ वैंग अपनी daughter को बुरी नजरों से देखता था उसे physically abuse करता था इनी दो लोगों को landlord ने मार डाला इसके पीछे story fictional हो सकती है पर landlord उनी लोगों को मारता है जिन्होंने कुछ गलत किया था फिर से एक flashback के scene से हमें reveal हुआ landlord की भी एक daughter थी इसी daughter को as I enjoy imagine करता था serial killer school की लटकियों को मारा करता था तो उसने landlord की daughter को ही मारा है इसलिए landlord ने उसे बदला लिया movie के first में landlord को अपनी building की चावी मिली थी पर actual में serial killer को मारने के बाद उसके pocket से उसे चावी मिली landlord का बदला आप complete हो चुका है तो इसी के साथ ए movie end हो जाती है अगर आपको इस movie की mystery और twisted ending पसन आए तो प्लीज इस video को like कर दीजेगा बहुत सारे movies लेकर आत रहतो तो प्लीज चालों को subscribe कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये just like landlord